आप सभी का स्वागत है। प्रीवियस वीडियो में आप सभी को इन्फॉर्मेशन दिया था जो सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है कि first round, second round, mop up round और extra round all India quota में कराया जाए। अब मैं इसमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस भी जारी किए गए हैं, उसके बारे में डिटेल बता देता हूं, जो कि आपके लिए समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके बेसिस में ही आप सभी काउंसलिंग करेंगे। तो शुरू करते हैं। आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, प्रत्येक स्टेट्स के बारे में अपडेट मिलता रहेगा। तो शुरू करते हैं। तो चलिए मैं आप सबको बता देता हूं कि सुप्रीम कोर्ट ने जो रूल्स एंड रेगुलेशंस जारी किया है काउंसलिंग के रिगार्डिंग, इसके बारे में आपको जानना बेहद जरूरी है। तो शुरू करते हैं। इस नोटिस में बताया गया है कि अब एमसीसी ऑल इंडिया कोटा 15% के लिए 4 राउंड में ऑनलाइन काउंसलिंग किया जाएगा। Round first, round second, all India quota mop up round and all India quota extra vacant vacancy round, ये 4 राउंड में काउंसलिंग किया जाएगा। और आगे बताया गया है कि जो पहले क्या होता था कि MCC first round second round करता था, सेकेंड राउंड के बाद अगर एमसीसी ऑल इंडिया कोटा 15% में सीट जो वैकेंट रह जाते थे उनको स्टेट में भेज दिए जाते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अब एमसीसी ही काउंसलिंग करेगा मॉप अप राउंड और एक्स्ट्रा राउंड में। यानी अब जितने भी ऑल इंडिया कोटा 15% में सीट दिए गए हैं, कंप्लीट उस सीट्स को फुल करेगा एमसीसी। अब सबसे इंपॉर्टेंट बताया गया है कि फ्रेश रजिस्ट्रेशन जो है फर्स्ट राउंड में भी होगा, सेकेंड राउंड में भी होगा, थर्ड राउंड में भी होगा, लेकिन एक्स्ट्रा राउंड में कोई भी फ्रेश रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये है, अगर आप सभी ने एक बार फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन कर दिया है तो आपको दोबारा रजिस्ट्रेशन किसी भी राउंड में नहीं करना है। आप सेकेंड राउंड में भी, मॉप अप राउंड में भी और एक्स्ट्रा राउंड में भी एलिजिबल हैं। लेकिन अगर आपने राउंड फर्स्ट में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप राउंड सेकेंड में कर सकते हैं। अगर आपने राउंड सेकेंड में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप सभी मॉप अप राउंड में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, लेकिन आप सभी को all India quota extra round में फ्रेश रजिस्ट्रेशन करने का मौका नहीं दिया जाएगा। मतलब क्लियर मैं आप सभी को बता दूं, किसी भी राउंड में आपको सिर्फ एक बार ही रजिस्ट्रेशन करना है, दोबारा आपको नहीं करना है। नेक्स्ट पॉइंट में बताया गया है कि आप सभी को फ्री एग्जिस्ट या अपग्रेड का सुविधा सिर्फ राउंड फर्स्ट में ही दिया जाएगा, राउंड सेकेंड में ये सुविधा नहीं मिलेगा। मतलब अगर आपको राउंड फर्स्ट में सीट अलॉट किया जाता है, आप उस सीट को छोड़ सकते हैं, जिसको फ्री एग्जिस्ट कहते हैं। आपका जो रिफंडेबल मनी है वो जब्त नहीं होगा। और अगर आपको राउंड फर्स्ट में सीट अलॉट किया जाता है और आप अपग्रेड करना चाहते हैं तो आप राउंड फर्स्ट में अपग्रेड कर सकते हैं। लेकिन आगे बताया गया है कि अगर आप सभी को राउंड सेकेंड में सीट अलॉटमेंट होता है तो आप सभी राउंड सेकेंड में अपग्रेड नहीं कर सकते। नेक्स्ट बताया गया है कि अगर स्टूडेंट्स राउंड सेकेंड में आपको सीट अलॉट किया जाता है और राउंड सेकेंड में अगर आपने एडमिशन ले लिया तो आपको फर्दर मॉपअप राउंड और एक्स्ट्रा राउंड में एलिजिबल नहीं किया जाएगा और स्टेट में भी आपको एलिजिबल नहीं किया जाएगा। मतलब राउंड सेकेंड में अगर आपको सीट अलॉट किया जाता है ऑल इंडिया कोटा 15% का और एडमिशन ले लेते हैं तो ना ही आपको रिजाइन करना होगा और ना ही उस सीट को आपको छोड़ना होगा। उस सीट पे आपने एडमिशन एक बार ले लिया तो आप सभी को दोबारा किसी भी राउंड में आप एलिजिबल नहीं है। और आगे बताया गया है कि अगर आपको राउंड सेकेंड में सीट अलॉट किया जाता है और आपने एडमिशन ही नहीं लिया तो आप सभी स्टूडेंट्स रिफंडेबल मनी जब्त कराकर उस सीट को छोड़ सकते हैं, लेकिन आपको एडमिशन नहीं लेना होगा जाकर। एडमिशन एक बार ले लेते हैं सेकेंड राउंड में, आप उस सीट को रिजाइन नहीं कर सकते। अब स्टूडेंट्स पूछेंगे कि अगर round second all India quota 15% में सीट अलॉट हो जाता है और हमने एडमिशन नहीं लिया तो क्या हम ऑल इंडिया कोटा 15% मॉपअप राउंड के लिए एलिजिबल हैं या नहीं है? तो आप सभी एलिजिबल मॉपअप राउंड के लिए हैं। मतलब अगर आप सभी को all India quota 15% second round में कॉलेज अलॉट किया जाता है और आपने एडमिशन ही नहीं लिया तो आप मॉपअप राउंड के लिए एलिजिबल हैं। लेकिन इसके रिगार्डिंग दो कंडीशन है। पहला, आपका जो रिफंडेबल मनी है उसको जब्त कर लिया जाएगा। दूसरा, आपको फिर से मॉपअप राउंड में आप सभी को रजिस्ट्रेशन, फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं इसी एकेडमिक ईयर से वैलिड है। मतलब अभी जो काउंसलिंग एमसीसी का स्टार्ट होगा इसमें भी first round, second round, mop up round और एक्स्ट्रा राउंड कराया जाएगा। तो आप सभी के लिए खुशखबरी है। और नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि कट ऑफ पे क्या इंपैक्ट पड़ सकता है। क्या cut off all India quota 15% का लो जाएगा किसी स्टेट के कंपेयर में या स्टेट का नुकसान होगा, ये सब हम सभी नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। आप सभी ने देखा और इसको समझा। देखो, मैं मानता हूँ कि आ, हर एक जगह कहीं ना कहीं लूप होल होता है, ये सब टाइम टू टाइम सुधारा जाता है। कहीं ना कहीं एक बहुत अच्छा पहल है सुप्रीम कोर्ट का आप सभी के लिए। अगर आप सभी को नहीं पता है तो फिर से मैं आप सभी को बता दूं, 2020 में पिछले साल 1850 एमबीबीएस का सीट्स जो थे, जो कि ऑल इंडिया कोटा 15% से काउंसलिंग होना चाहिए था, जो कि स्टेट को ट्रांसफर कर दिया गया। और इसमें कौन-कौन से स्टेट को ट्रांसफर किया गया मैं आप सभी को बता देता हूं। जिस स्टेट में जितने सीट्स वैकेंट रह गए थे ऑल इंडिया कोटा 15% से, उन सभी स्टेट को ट्रांसफर कर दिया गया, जो कि अपने आप में एक स्टूडेंट्स के साथ बेईमानी किया गया। एमसीसी ने बेईमानी किया, मैं ये बोलूँगा।
और मैं पिछले साल से ही अपोज लगातार कर रहा हूँ। मैंने यहाँ तक सोच लिया था कि अगर इस बार सुधार नहीं हुआ, और ये तो सडन न्यूज़ था, ये तो मैं बहुत खुश था, मैं बहुत खुश हो गया जब न्यूज़ को देखा, इस लेटर को देखा मैंने जब पढ़ा तो, तो मैंने सोचा था कि अगर इस बार सुधार नहीं होता है तो अगले साल ज़रूर मैं सुप्रीम कोर्ट तक जाऊंगा वकील के साथ और इसको लेकर मैं आवाज़ उठाऊंगा। मुझे पता है कि अगर एक सिंगल मैं आवाज़ उठाऊं, आप सभी मेरे साथ हैं, मेरे सपोर्ट में हमेशा रहेंगे। और आप सभी को पता है कि अगर कुछ भी मैं स्टेप लेता हूं तो आप सभी के फेवर में लेता हूं, आप सभी को जिससे बेनिफिट हो। आई बस समझ में। मैंने कुछ सालों में काफ़ी स्टडी किया है, काफ़ी एनालिसिस किया है, काफ़ी डीपली स्टडी किया है। मुझे पता है कि कहाँ पे क्या लूप होल है, कहाँ पे एमसीसी कमी कर रहा है, कहाँ पे एनटीए कमी कर रहा है, कहाँ पे गवर्नमेंट कमी कर रहा है। कहीं ना कहीं ये चीज़ मेरे मेरे को हमेशा लगता था। और सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी मेरा था ये एमसीसी मॉपअप राउंड कराना और एक्स्ट्रा राउंड, जो कि हुआ, और अपने आप में बहुत अच्छा पहल है गवर्नमेंट का। I think आप सभी को समझ में आ गया होगा। अब आप सभी के मन में ये चल रहा होगा कि भैया कट ऑफ पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। पड़ेगा, थोड़ा बहुत तो पड़ेगा। अब हम बात करेंगे अगले वीडियो में कि स्टेट में इम्पैक्ट पड़ेगा या एमसीसी पे किसका कम होगा, किसका ज़्यादा होगा, या किसी का कम किसी का ज़्यादा नहीं होगा। हम और भी डिटेल में वीडियो बात करेंगे, लेकिन अभी इतना समझे कि आपके फेवर में डिसीजन हुआ है, बस मैं इतना ही बोलूँगा। चाहे कोई कितना भी कुछ बोले, मेरे पर ट्रस्ट है तो बस मानो आपके फेवर में ही ये डिसीजन लिया गया है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.